Hello everyone and welcome back to YouTube channel Dheeraj the vlogger. तो गाइस सबसे पहले मैं आपको और आपकी फैमिली को विश करना चाहूँगा a very happy and prosperous new year. Guys पिछला साल जो था 2020 वो बहुत सारे लोगों के लिए काफ़ी स्ट्रगलिंग था, बहुत सारे चैलेंजेस आए, डिफ़िकल्टीज आई। तो मैं यही विश करूँगा, यही उम्मीद करूँगा कि आपका 2021 काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी से भरा हुआ हो। तो वीडियो के बारे में बात करते हैं। डिस्क्रिप्शन और टाइटल देख के तो आपको समझ ही गया होगा कि आज का वीडियो क्या रिलेटेड है। इसके पीछे का मैं एक बैकग्राउंड दे देता हूँ। इंस्टाग्राम पे मुझे कुछ डीएम्स आए थे कि आप इलेक्ट्रॉनिक मार्केट रिव्यू कीजिए, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट के कोई शॉप्स हमें दिखाइए, इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स के रिव्यू कीजिए। कुछ सजेशंस आए थे कि आप इलेक्ट्रॉनिक ईयरफोन्स, हेडफोन्स के अनबॉक्सिंग कीजिए। एक दो सजेशंस मुझे ऐसे भी आए थे, कुछ सजेशंस ऐसे भी आए हुए थे कि आप OnePlus Nord की अनबॉक्सिंग कीजिए। OnePlus Nord एक ऐसा फ़ोन है जो फ्यूचर 5G ready phone है। काफ़ी ज़्यादा डिटेल में ये वीडियो होने वाला है। एंड गाइस एक और चीज़ बता दूं, इस फ़ोन के कुछ कॉन्स जो है, कुछ चीज़ें ऐसी जो है जो फ़ोन में होता तो और ज़्यादा बेहतर ये फ़ोन होता, जो मैं बताने वाला हूँ एंड में, तो वीडियो के एंड तक बने रहना। एंड गाइस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। एंड गाइस एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, इंस्टाग्राम पे भी मुझे आप फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे भी मैं वीडियो, न्यू वीडियो के रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा अपडेट्स देता रहता हूँ। Thank you. तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास है brand new OnePlus Nord। यहाँ पे जो है OnePlus की ब्रांडिंग है और लोगो है OnePlus का। लेफ्ट साइड पे OnePlus Nord की ब्रांडिंग है, राइट साइड पे भी OnePlus की ब्रांडिंग है। काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट एंड थोड़ा सा हैवी सा ये जो है इसकी जो पैकिंग है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी जो है इसकी पैकिंग। ये जो वेरिएंट हमारे पास है ये है twelve G B RAM and two fifty six G B memory. Colour है ग्रे ऑनिक्स। एक हाईलाइट में इसकी वेरिएंट्स के बारे में देना चाहूँगा। ग्लोबली सिर्फ दो मॉडल्स इसमें लॉन्च हुए थे, जो है eight G B RAM one twenty eight G B memory and twelve G B RAM and two fifty six G B memory. Specially India के लिए जो है एक और वेरिएंट लॉन्च किया गया जो कि है six G B RAM and sixty four G B memory, ताकि फ़ोन थोड़ा सा एक बजट में भी आ जाए। एंड मैं बताना चाहूँगा इसमें तीन कलर्स है total, blue marble, grey onyx and grey ash. तो हमारे पास जो है वो है ग्रे ऑनिक्स। जल्दी से करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो गाइस करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। बॉक्स का भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक आ रहा है, एक मैट सा इसमें लुक आ रहा है। जल्दी से खोलते हैं, देखते हैं। यहाँ पे है हमारा फ़ोन जो कि है ग्रे ऑनिक्स। इसे हम रखते हैं साइड में। इसके अंदर थोड़ा एक देख लेते हैं।
पैकिंग जो है बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें एक है welcome letter. इसमें काफ़ी अच्छी क्वालिटी का जो है यहाँ पे केस दिख रहा है, जिसका मटेरियल बहुत ही ज़्यादा बेहतर। इसमें है OnePlus Nord की सिम इजेक्टर पिन, कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो हम रखेंगे साइड में, चार्जर। इसकी पैकिंग जो है बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, तो हम इसकी केबल आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा वेट है एंड इसकी क्वालिटी जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। तो गाइस बात करते हैं फ़ोन के बारे में। आप देख सकते हैं ग्रे ऑनिक्स कलर है, इसका लुक बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ रहा है। एंड इसकी खास बात यह है कि इसके बैक साइड पे एंड इसके फ्रंट साइड पे कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव लगा हुआ है, जो कि प्रोटेक्शन फ़ोन के प्रोटेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। एंड बात करते हैं इसके पोर्ट्स एंड बटन्स की, तो लेफ़्ट साइड पे है volume rocker button, right side पे जो है इसके फ़ोन का है अलर्ट स्लाइडर और पावर का on and off button. And मैं बता दूं इसके जो पोर्ट्स एंड बटन्स है वो टोटली बने हुए मेटल से। इसकी खास बात यहाँ पे एक है कि यहाँ पे एक नॉइज़ कैंसिलेशन का आपको सेंसर दिख रहा है। ये नॉइज़ कैंसिलिंग के लिए एक माइक्रोफोन है जो कि नॉइज़ कैंसिलेशन में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। एंड स्पीकर ग्रिल, यहाँ पे है सिम ट्रे एंड ये छोटा सा जो दिख रहा है ये है माइक्रोफोन। बात करते हैं फ़ोन की स्क्रीन की एंड इसकी डिस्प्ले की, तो ये है 6.44 इंचेस का एमोलेड स्क्रीन। एंड इसकी सबसे खास बात यह है कि इसका रिफ़्रेश रेट बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। इसका रिफ़्रेश रेट है 90 हर्ट्ज़, तो ये एक बहुत ही ज़्यादा प्लस पॉइंट हो जाता है। बात करते हैं Qualcomm Snapdragon 765 5G phone, जो कि है बहुत ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड, आपको परफॉर्मेंस, इसकी परफॉर्मेंस जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी। एंड uh, अगर इसकी बैटरी के बारे में बात करते हैं, काफ़ी ज़्यादा लोगों को कंप्लेंट्स रहती है कि इसकी बैटरी लॉन्ग लास्टिंग है या नहीं, इसकी चार्जिंग के बारे में बताइए, कुछ हाइलाइट्स दीजिए। तो इसकी बैटरी जो है वो है 4115 एम ए एच की। एंड प्रीवियसली जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे वन प्लस के ऐसे मॉडल्स थे जिसकी बैटरी होती थी three thousand five hundred, three thousand seven hundred, but इसमें 4000 प्लस एम एच की बैटरी, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस आपको देगी, लॉन्ग डे लॉन्ग आपको परफॉर्मेंस देगी। एंड uh, इसके साथ जो आता है वो है थर्टी टी का वॉप चार्जर, जो कि काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्जर है। एंड ऐसे क्लेम किया हुआ है कि फाइव टू हंड्रेड परसेंट ये जाता है सिर्फ फिफ्टी मिनट्स के टाइम में, जो कि बहुत ही ज़्यादा एफिशिएंट है। आप इसको काफ़ी ज़्यादा अच्छे से फास्ट चार्ज कर सकते हैं। तो गाइस अभी बात करते हैं इसका सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर जो कि है इसका कैमरा। तो OnePlus Nord ने इन्वेंट किया है यहाँ पे क्वाड कैमरा सेटअप, जहाँ पे अगर हम रेयर कैमरास की बात करें तो यहाँ पे एक सोनी आई एम एक्स का सेंसर है जो कि 48 मेगापिक्सल का कैमरा। इसका जो दूसरा कैमरा है वो है 8 मेगापिक्सल का ultra wide camera, macro 2 megapixel का एक कैमरा है, डेप्थ सेंसर का भी एक 5 मेगापिक्सल का इसका जो है कैमरा है। तो कैमरा की परफॉर्मेंस जो है वो डेफिनेटली बहुत ही ज़्यादा अच्छी होगी। बात करते हैं अगर इसके फ्रंट कैमरा के बारे में, तो इसका फ्रंट कैमरा जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। Sony I M X thirty two megapixel का जो इसका कैमरा है एंड 8 मेगापिक्सल का जो है अल्ट्रा वाइड कैमरा है। एंड गाइस इस फ़ोन के जो कुछ कॉन्स है जो मैं बताने वाला था, मतलब ज़्यादा तो इतने कुछ है नहीं, बट दो कॉन्स है जो मैं इसके बारे में बताऊंगा, जो होते तो शायद और भी ज़्यादा फ़ोन बेहतर होता। सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा मेन जो यहाँ पे पॉइंट है वो है 3.5 एम एम का हेडफोन जैक, जो कि मिसिंग है। होता तो और बेहतर होता, बट इट्स ओके, ब्लूटूथ वगैरह हम इस पर यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा। दूसरा जो है यहाँ पे एक्सपांडेबल मेमोरी का कोई ऑप्शन नहीं है, बट अगर आप one twenty eight G B memory and two fifty six G B memory के फ़ोन के लिए ऑप्ट करते हो तो आपको ज़्यादा मेमोरी के लिए कोई ज़्यादा इश्यूज़ नहीं होगा। बट अगर आप सिक्सटी फोर जी बी की मेमोरी के लिए ऑप्ट करते हो तो आपको एक मोमेंट पे ऐसा लगेगा कि आपको एक्सपांडेबल मेमोरी इसमें चाहिए थी। तो गाइस कैसा लगा आपको वीडियो डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताना। इसके इसका अगर आपको फुल रिव्यू भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता देना, या मुझे इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हो, मुझे डीएम कर सकते हो वहाँ पे कि आपको कैसा लगा एंड इसके कुछ रिव्यूज़ आप मुझे दे सकते हो, बिकॉज ये मेरा फर्स्ट अनबॉक्सिंग वीडियो है। एंड गाइस एंड में मैं बताना चाहूँगा, आप हमारे चैनल पे अगर न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, बिकॉज मैं ऐसी बहुत सारी वीडियोस अपने चैनल पे लाता रहूँगा। Thank you.